तो लास्ट वीडियो के अंदर हमने देख लिया था कि हमने किस तरह से जो है एप्पल वो बाउल के साथ कैच करना है। अब अगला टास्क ये है कि जब हम बाउल के साथ एप्पल कैच करें तो हमारा स्कोर भी बनता रहे। जैसे कैच करते रहें उसके अकॉर्डिंगली हमारे पॉइंट्स बनते रहें। यहाँ पे मैं आपको एक सैंपल दिखाता हूँ। ये देखिए, ये एप्पल कैच किया है तो उसके साथ साथ जितने एप्पल कैच किए वो स्कोर में आते जा रहे हैं। तो चलिए देखते हैं इसको mblock के अंदर। इसके अंदर सबसे पहले आपने वेरिएबल डिक्लेयर कराना है और उसका नाम कुछ भी रख सकते हैं, मैं उसका नाम स्कोर रख देता हूँ। सबसे पहले जब भी मैं गेम स्टार्ट करूँ तो मेरे पास स्कोर जो है वो ज़ीरो हो, और जब भी ये फ्रूट बाउल को टच करे तो उसके साथ ही स्कोर जो है वो इंक्रीज़ कर जाए वन वैल्यू से। तो सबसे जब भी गेम स्टार्ट करूँ सबसे पहले मेरे पास स्कोर ज़ीरो, और जब तक मैं गेम खेल रहा हूँ तो मेरे पास स्कोर जो है जो ऐड होता रहे जैसे ही मैं फ्रूट बाउल जो है वो टच करूँ। तो इसको टेस्ट करके देख लेते हैं। यहाँ पे हम प्ले करते हैं, ये देखिए ये मेरे पास स्कोर ऐड हो रहा है और मैं अब इसको स्टॉप करूँगा और दोबारा जब प्ले करूँगा तो देखें दोबारा स्कोर रीसेट हो गया मेरे पास।